सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को और नोटिफिकेशन बेल को दबाइए लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए।
Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं बात करने वाली हूँ tongue tie, यानी बच्चों की जीभ का नीचे से जुड़ा हुआ होना। वो कभी कम भी जुड़ा हुआ हो सकता है और ज़्यादा भी जुड़ा हुआ हो सकता है। तो अगर आपके बच्चे के साथ ऐसा है तो उसको क्या-क्या परेशानी इससे हो सकती है और अगर है तो आपको क्या करना है, कैसे आपको चेक करना है, आज इसी सारे टॉपिक को क्लियर करूंगी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं बच्चों को tongue tie से होने वाली परेशानी के बारे में। तो अगर आपके बच्चे की जीभ नीचे से जुड़ी हुई है तो आपका बच्चा सही से दूध नहीं पी पाएगा और अगर वो खाने लगा है, सॉलिड फूड लेने लगा है तो वो सही से खा भी नहीं पाएगा। और अगर बच्चे की जीभ ज़्यादा ही जुड़ी हुई है, नीचे से ज़्यादा चिपकी हुई है, तो वो अपनी जीभ को एक साइड से दूसरे साइड में भी नहीं कर पाएगा और वो बाहर भी नहीं निकाल पाएगा अपनी जीभ को। मुंह से बाहर बच्चे अक्सर जीभ निकालते हैं, लेकिन अगर आपके बच्चे को tongue tie है तो वो नहीं निकाल पाएगा। इस तरह की परेशानी आपके बच्चे को हो सकती है। अगर जीभ बच्चे के नीचे से हल्की जुड़ी है तब तो कम परेशानी होगी, लेकिन अगर ज़्यादा जुड़ी हुई है तो बच्चे को इसमें बहुत ज़्यादा परेशानी हो सकती है खाने पीने में। और अगर आपका बच्चा बोलने वाली एज में पहुंच रहा है तो वो बोल भी नहीं पाएगा सही से, उसको बोलने में भी परेशानी होगी। कुछ ऐसे अक्षर हैं जो हो सकता है आपका बच्चा ना बोल पाए, जैसे कि रा है, ला है, अड़ा है, टा है या ढा है, इस तरह के अक्षर हो सकता है आपका बच्चा ना बोल पाए। तो अगर इस तरह से है तो भी हो सकता है कि आपके बच्चे को tongue tie है। कोई ज़रूरी नहीं है, शुरुआत में बच्चे जब बोलना शुरू करते हैं तो वैसे भी कुछ बच्चे तुतलाते हैं तो ऐसे लेटर जल्दी नहीं बोल पाते हैं, लेकिन अगर बच्चे को tongue tie है तो ये सारे अक्षर बोलने में उसको परेशानी ज़रूर होगी। तो ये कुछ परेशानियां थी जो बच्चे को tongue tie होने से हो सकती हैं। अब आपको चेक कैसे करना है कि आपके बच्चे की जीभ बिल्कुल सही है या वो नीचे से चिपकी हुई जुड़ी हुई है। तो बच्चे का नीचे वाला, जीभ का नीचे वाला हिस्सा आप देखेंगी, बच्चे की जीभ को हल्का सा ऊपर की ओर उठा के नीचे के साइड में देखेंगी तो आपको फील होगा। अगर वो पूरी जुड़ी हुई है तो आप बच्चे की जीभ सही से उठा भी नहीं पाएंगे, वो नीचे से जुड़ी हुई रहेगी तो वो जीभ, अ, नहीं, नहीं उठा पाएगा सही से। और हल्की भी जुड़ी तो आपको वो दिखाई देगा, एक धागे के टाइप में आपको दिखाई देगा। तो इस तरह से आप बच्चे का मुंह खोल के चेक कर सकती हैं कि आपके बच्चे को tongue tie है या नहीं है। तो अगर ऐसा है तब आपको क्या करना है, तो अगर ये सारी चीज़ें आपके बच्चे के साथ हो रही हैं तो आपको डॉक्टर के पास ले जाना है। डॉक्टर उसका ट्रीटमेंट करेंगे। अगर बहुत कम जुड़ा हुआ है तो डॉक्टर ही सजेस्ट करेंगे आपको कि उसकी सर्जरी करनी है या नहीं करनी है। अगर ज़्यादा जुड़ी हुई है जीभ नीचे से तो उसकी सर्जरी डॉक्टर एक छोटी सी सर्जरी करेंगे, उससे जो जीभ चिपकी हुई है, जो एक धागे जैसा है, उसको कट करके बच्चे की जीभ को वो सही कर देंगे। तो ये एक छोटी सी सर्जरी होती है, इसमें आपको घबराने वाली कोई बात नहीं है।
आप अपने डॉक्टर को दिखाएंगे, उन्हीं सजेस्ट करेंगे कि बच्चे को सर्जरी की ज़रूरत है या नहीं है। और अगर आपका बच्चा जो अक्षर मैंने बताए हैं वो नहीं बोल पा रहा है तो उसमें बच्चे को स्पीच थेरेपी भी आप दिलवा सकती हैं, उससे भी बच्चे सही से बोलने लगते हैं। अब बात करते हैं कि इसमें आपको कौन से डॉक्टर के पास ले जाना है। तो अगर आपके बच्चे को tongue tie है तो आपको अपने बच्चे को ई एन टी डॉक्टर के पास ले जाना है, वही उसका ट्रीटमेंट करेंगे, वही आपको सजेस्ट करेंगे कि बच्चे की सर्जरी होगी या वैसे ही सही हो जाएगा। और कुछ लोग क्वेश्चन ये भी करते हैं कि अगर इसकी सर्जरी करवाते हैं तो उसमें कितना ख़र्चा आता है। तो जहाँ तक मेरे हिसाब से इसमें पंद्रह से बीस हज़ार से ज़्यादा ख़र्चा नहीं होता है, छोटी सर्जरी होती है, आराम से हो जाती है। और अगला क्वेश्चन कि सर्जरी होने के बाद बच्चा कितने दिन में नॉर्मल होने लगता है, तो ये एक छोटी सी सर्जरी होती है, हफ्ता दस दिन के अंदर बच्चा नॉर्मल होने लगता है धीरे धीरे। और आपको इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखना है कि जब आपका बच्चा छोटा हो तो आपको चेक ज़रूर करना है कि उसको tongue tie तो नहीं है, क्योंकि अगर आपने शुरुआत में ध्यान नहीं दिया तो आगे चल के बच्चे की परेशानी और ज़्यादा बढ़ सकती है। और अगर आप शुरुआत से ही ध्यान देंगी, उसका ट्रीटमेंट कर लेंगी तो बच्चे को जल्दी से इससे छुटकारा मिल जाएगा और आपका बच्चा एकदम सही हो जाएगा। I hope कि आपके सारे कन्फ्यूज़न जो थे tongue tie के बारे में वो दूर हो गए होंगे। अगर मेरी वीडियो आपको समझ में आई हो तो इसको लाइक ज़रूर कर दें।